दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे GST में रेगुलर रजिस्टर्ड Traders यानी व्यापारी और उनकी GST को लेकर टेंशन के बारे में। दोस्तों, मैंने कई व्यापारियों को इस तरह से कहते हुए सुना है, आपने भी सुना होगा कि व्यापारी कहते हैं कि भैया GST तो हमारे लिए टेंशन का सबब बनकर रह गया है, तनाव का कारण बनकर रह गया है, जबकि ऐसा है नहीं है दोस्तों। GST आपके लिए तनाव का कारण इसलिए बनकर रह गया है क्योंकि GST के बारे में आपको जानकारी नहीं है और आप GST को लेकर सजग नहीं है, जागरूक नहीं है, इसलिए GST आपके लिए टेंशन का सबब बनकर रह गया है। आज की वीडियो में आप जो आपको बताऊंगा उसको यदि आप फॉलो करते हैं तो GST से आप पूरी तरह से टेंशन फ्री रह सकते हैं। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको किस तरह से अपना कार्य करना है और आपके बिहाफ पर आपके सीए, वकील या GST प्रैक्टिशनर आपकी रिटर्न फाइल करते हैं तो वो कौन-कौन सी रिटर्न फाइल करते हैं, किस किस तरह से उसमें कौन सा डेटा चाहता है, किस तरह से आपका टैक्स पेबल निकलता है, क्या प्रोसेस वो अपनाते हैं आपकी बिहाफ पर आपकी GST रिटर्न फाइल करने के लिए, तो वो सारी प्रोसेस भी आज की वीडियो में आपको बताई जाएगी, जिससे कि आपको अच्छी तरह से जानकारी हो जाए और फिर आप अच्छी तरह से अपना कार्य कर पाए। उसके बाद क्या होगा कि आप GST से पूरी तरह से टेंशन फ्री हो जाएंगे। अब क्या कार्य करना है, किस तरह से आपको फॉलो करना है, सबसे फर्स्ट स्टेप की बात करते हैं। फर्स्ट स्टेप ये है दोस्तों कि आपके बिहाफ पर आपके सीए, वकील या GST प्रैक्टिशनर, इनके लिए मैं कॉमन वर्ड यूज करूंगा प्रोफेशनल, तो आप अपना GST का कार्य कराने के लिए, GST रिटर्न फाइल कराने के लिए जो प्रोफेशनल का चयन करते हैं वो थोड़ा सावधानी से कीजिए। ऐसे प्रोफेशनल का चयन कीजिए, उनका रिकॉर्ड देखिए, उनके बारे में जानकारी लीजिए कि वो अपना कार्य सही तरीके से कर रहे हैं और अपने क्लाइंट की सारी रिटर्न टाइमली फाइल करते हैं या नहीं। और प्रोफेशनल का चयन करते समय पैसों का लोभ ना देखें, 100-200 रुपए के चक्कर में आप किसी ऐसे प्रोफेशनल का चयन ना कर लें जो कि कार्य सही तरीके से नहीं कर रहे हो, रिटर्न टाइमली फाइल नहीं कर रहे हो, तो आपको ये लोभ 100-200 रुपए का भारी पड़ जाएगा, क्योंकि अंतोगत्वा वो जो कुछ भी गलतियां करेंगे, जो कुछ भी कमियां करेंगे, उसका खामियाजा लास्ट में आपको ही भुगतना पड़ेगा। तो प्रोफेशनल का चयन सावधानी पूर्वक करें और अच्छे प्रोफेशनल का चयन करें। दूसरा काम आपको यह करना है कि प्रोफेशनल आपने अच्छा चयन कर लिया, लेकिन प्रोफेशनल अच्छा है, सारा कार्य सही तरीके से करता है, टाइमली सारी रिटर्न फाइल करता है, लेकिन वो चाहते हुए भी आपका काम नहीं कर पाते सही तरीके से, आपकी रिटर्न टाइमली फाइल नहीं कर पाते हैं, उसमें गलती होती है आपकी। यानी आप क्या करते हैं, उन तक डेटा सारा का सारा नहीं पहुंचाते हैं और समय पर नहीं पहुंचाते, यानी आपके डेटा के बेसिस पर ही तो वो आपकी GST रिटर्न फाइल करेंगे, और यदि आप अपना डेटा टाइमली उन तक नहीं पहुंचाएंगे तो वो आपकी टाइमली रिटर्न कैसे फाइल कर पाएंगे, सारा डेटा नहीं पहुंचाएंगे तो वो सही रिटर्न आपकी कैसे फाइल कर पाएंगे। तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपना सारा का सारा डेटा उन तक पहुंचाएं और टाइमली पहुंचाएं, तो वो आपकी रिटर्न सही तरीके से फाइल कर पाएंगे।
अब सबसे पहला काम आपको क्या करना है वो बताते हैं। आप GST में रेगुलर रजिस्टर्ड ट्रेडर्स हैं, व्यापारी हैं, यानी आप प्रोडक्ट परचेज करते हैं और सेल करते हैं। तो मैं यहाँ पर एग्जांपल लेता हूँ एक महीने का, जनवरी 2022 का, 22 का मैं एग्जांपल ले लेता हूँ। अब आपको करना यह है कि जनवरी 2022 में, पूरे जनवरी महीने में जो भी आपने आउटवर्ड सप्लाईज की है, यानी आपने जो भी सेल की है, वो सारा का सारा डेटा, उसकी सारी डिटेल आप अपने प्रोफेशनल को दे दें। जनवरी महीने में ही आपने जो भी अपने बायर के लिए क्रेडिट और डेबिट नोट इशू की है, उसकी सारी डिटेल भी अपने प्रोफेशनल को दे दें, क्योंकि इसी बेसिस पर वो आपकी सबसे फर्स्ट रिटर्न है, सबसे पहली जो रिटर्न है GSTR 1 वो फाइल करेंगे। चलिए आप रिटर्न की प्रोसेस भी जानते हैं कि आपके बिहाफ पर आपके प्रोफेशनल किस तरह से रिटर्न फाइल करेंगे। तो क्या करना है आपको कि जिस भी महीने की आपको जानकारी देनी है, उस महीने की पूरी उस महीने की पूरी जो भी आपने सेल की है, यानी आउटवर्ड सप्लाईज की है, सेल की है, वो सारी की सारी डिटेल दे दें उनको, और उस महीने में आपने जो भी क्रेडिट डेबिट नोट इशू की है वो भी उन तक पहुंचा दें। और ये ध्यान रखें टाइमली आपको पहुंचाना है, यानी जनवरी 2022 की बात करें तो जनवरी महीने में जो भी आपने आउटवर्ड सप्लाईज की है, जो भी सेल की है, जो भी क्रेडिट डेबिट नोट इशू किए हैं, उनको फरवरी महीने की 5 तारीख तक पहुंचा दें। यानी हर महीने का डेटा आपको नेक्स्ट मंथ की 5 तारीख तक हर हाल में उन तक पहुंचा देना है, तभी वो आपकी जो डेटा है उसके बेसिस पर फर्स्ट रिटर्न जो होती है आपकी GSTR 1 return वो फाइल कर पाएंगे। GSTR 1 return में आउटवर्ड सप्लाईज की जानकारी होती है और आपने आउटवर्ड सप्लाईज की जानकारी उनके पास पहुंचा दी तो वो क्या करेंगे, उसकी जानकारी के आधार पर आपकी GSTR 1 return file करेंगे। अब दोस्तों यहाँ जान लेते हैं कि आपकी जो फर्स्ट रिटर्न फाइल की जाएगी GSTR 1 return, वो दोस्तों क्वार्टरली और मंथली दोनों बेसिस पर फाइल की जाती है, है ना। अब आपको कैसे पता चलेगा कि आप क्वार्टरली फाइलर हैं या फिर मंथली फाइलर हैं, क्योंकि इसका चयन तो आपके प्रोफेशनल ने किया होगा। तो मैं यहाँ पर एक मोटा तरीका बताता हूँ कि यदि आपका टर्नओवर प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में 5 करोड़ रुपए से ऊपर रहा था तो आप डेफिनेटली मान लीजिए कि आप GSTR 1 के मंथली फाइलर हैं, यानी आपकी GSTR 1 return monthly basis पर ही फाइल की जाएगी। लेकिन यदि आपका टर्नओवर प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में 5 करोड़ रुपए से कम रहा था तो क्या है कि आपके बिहाफ पर आपके जो प्रोफेशनल है वो GSTR 1 return quarterly भी फाइल कर सकते हैं और मंथली भी फाइल कर सकते हैं। तो आपको उनसे पूछना होगा कि उन्होंने आपको किस कैटेगरी में रखा है, मंथली फाइलर में रखा है या क्वार्टरली फाइलर में रखा है। यदि मंथली फाइलर में रखा है तो आपको कोई टेंशन नहीं लेना, आपको कुछ भी ध्यान नहीं रखना है, आपको सिर्फ अपना डेटा हर महीने का नेक्स्ट महीने की 5 तारीख तक पहुंचा देना आउटवर्ड सप्लाईज का, ठीक है। यदि उन्होंने आपको क्वार्टरली में रखा है तो फाइनेंशियल ईयर में 4 क्वार्टर होते हैं, April to June, July to September, October to December, January to March, है ना। अब अगर क्वार्टरली की बात करें तो फाइनेंशियल ईयर का चौथा क्वार्टर हो गया जनवरी टू मार्च। तो यदि आप क्वार्टरली फाइलर हैं, क्वार्टरली आपकी GSTR 1 return file की जाएगी तो जनवरी टू मार्च क्वार्टर की आपकी GSTR 1 return अप्रैल में फाइल की जाएगी, है ना। और यदि आप क्वार्टरली फाइलर हैं और केवल और केवल आप बी टू सी सेल करते हैं, यानी कंज्यूमर और अनरजिस्टर्ड को सेल करते हैं, तो आपको कुछ भी कहने की जरूरत नहीं है प्रोफेशनल से। लेकिन यदि आप रजिस्टर्ड पार्टियों को सेल करते हैं तो आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा।
हर क्वार्टर के फर्स्ट मंथ में, कोई भी क्वार्टर हो उस क्वार्टर के फर्स्ट मंथ में यदि आपने कोई बी टू बी सेल की है, रजिस्टर्ड पार्टियों को सेल की है, या क्वार्टर के सेकंड मंथ में आपने रजिस्टर्ड पार्टियों को भी सेल की है, आपने बी टू सी सेल की है कोई बात नहीं है, लेकिन आपने बी टू बी सेल भी की है, यानी रजिस्टर्ड पार्टियों को भी सेल की है, तो क्वार्टर के फर्स्ट मंथ में यदि आपने रजिस्टर्ड पार्टी को सेल की है, क्वार्टर के सेकंड मंथ में यदि आपने रजिस्टर्ड पार्टी को सेल की है, तो आप अपने जो प्रोफेशनल है उनसे बोल दें कि भैया हम क्वार्टरली फाइलर हैं, हमारी G S T R one return तो क्वार्टरली क्वार्टर के बाद ही जाएगी, यानी जनवरी टू मार्च की अप्रैल में जाएगी, है ना। लेकिन आप जनवरी महीने यानी फर्स्ट महीने में, जनवरी महीने में मैंने बी टू बी सेल की है, रजिस्टर्ड पार्टी को सेल की है, तो आप जनवरी महीने की हमारी I F F file कर दें, वो भी G S T R one की तरह ही होती है। क्वार्टर के सेकंड मंथ में यदि फरवरी मंथ में भी आपने कोई बी टू बी सेल की है, बी टू सी के साथ बी टू बी सेल भी की है या केवल बी टू बी सेल की है, तो आप बोल दें अपने जो प्रोफेशनल है उनसे कि भैया फरवरी मंथ की आप हमारी I F F file करते हैं। उससे क्या होगा दोस्तों कि जनवरी महीने, जनवरी टू मार्च क्वार्टर की आप क्वार्टरली फाइलर है, जनवरी टू मार्च की आप अप्रैल में फाइल करेंगे, है ना। जब आप अप्रैल में अपनी G S T R one return file करेंगे तो जो आपने बी टू बी सेल की है तो उसकी जो छूट है आपके बायर को मिलनी चाहिए, वो आपको उसको मिलेगी अप्रैल महीने में जाकर, जबकि जनवरी महीने का हमने उसको इनवॉइस दिया है। तो क्या होगा, जनवरी महीने क्वार्टर के फर्स्ट महीने की आप I F F file कर देंगे, यानी जनवरी महीने में कोई आपने बी टू बी सेल की है उसकी I F F file करा देंगे, तो जनवरी महीने की में ही वो छूट ले लेगा। जनवरी महीने का आपको जो बायर है, है ना, GST में रजिस्टर्ड जो बायर है वो उसको छूट चाहिए होगी इसकी, जो वो आपको टैक्स देकर गया तो उसको उसकी छूट उसी महीने में मिल जाएगी, है ना। तो ये बस आपको ध्यान रखना है, क्वार्टरली फाइलर है तो, मंथली फाइलर है तो आपको कुछ भी ध्यान नहीं रखना है, आपके प्रोफेशनल अपने हिसाब से काम कर लेंगे। क्वार्टरली फाइलर है तो क्वार्टर के फर्स्ट और सेकंड मंथ में आपने बी टू बी सेल किए तो उनको बोल दें कि जिस महीने में आपने सेल किए बी टू बी क्वार्टर के फर्स्ट और सेकंड मंथ में, उसमें वो I F F file करते हैं। अब दोस्तों जानते हैं कि G S T R one में कौन सी जानकारी जाती है, मोटे तौर पर समझ लेते हैं। यहाँ पर आपकी जो फर्स्ट रिटर्न फाइल की जाएगी G S T R one, और मैंने आपको बताया था पांच तारीख तक आपको दे देनी है, हर महीने की जो आपकी आउटवर्ड सप्लाईज की जानकारी है वो नेक्स्ट मंथ की पांच तारीख तक दे देनी है। वो इसलिए दे देनी है दोस्तों क्योंकि कई बार क्या होता है, मैं अपने अनुभव के आधार पर कह रहा हूँ कि होता यह है कि मान लीजिए G S T R one return file करने की ड्यू डेट ग्यारह तारीख है, यानी जनवरी महीने की G S T R one return ग्यारह फरवरी को फाइल की जानी है, और लोग क्या करते हैं कि ग्यारह तारीख को या दस तारीख को सारा का सारा डेटा पहुंचाते हैं। अब दोस्तों उनके पास केवल आप ही एक पार्टी तो है नहीं है, उनके पास सौ, दो सौ, पांच सौ पार्टियां हो सकती हैं, और सारे के सारी पार्टियां यदि ड्यू डेट या ड्यू डेट के एक दिन पहले अपना डेटा पहुंचाएंगे तो फिर आप कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि आपकी रिटर्न सही फाइल की जाएगी और टाइमली फाइल हो जाएगी। क्यों? क्योंकि आप जो डेटा देंगे उस डेटा की उनको एंट्री करानी होगी अपने सॉफ्टवेयर में, और एनालिसिस भी करना होगा, देखना भी होगा, तो उनके पास इतना टाइम ही नहीं रहेगा। तो या तो वो आपकी गलत रिटर्न फाइल करेंगे जल्दबाजी में, या फिर ड्यू डेट के बाद फाइल कर पाएंगे, तो उससे प्रॉब्लम हो जाएगी आपको। तो इसीलिए क्या करना है, हर महीने की आपको आउटवर्ड सप्लाईज नेक्स्ट महीने की पांच तारीख तक हर हाल में पहुंचा देना है, जिससे कि आपके जो प्रोफेशनल हैं वो आपका कार्य सही तरह से कर पाएं और टाइमली आपकी रिटर्न फाइल कर पाएं G S T R one.
अब दोस्तों जीएसटीआर वन में जाती है आउटवर्ड सप्लाईज की जानकारी। यहाँ पर क्या होगा कि आपने जो भी सेल की है, जनवरी महीने का मैं यहाँ पर समरी लेकर आया हूँ, तो जनवरी महीने में मान लीजिए यहाँ पर जो सेल की गई है उसकी टैक्सेबल वैल्यू है दस लाख रुपए, तो यहाँ पर टैक्सेबल वैल्यू दस लाख रुपए होगी, यानी दस लाख रुपए का प्रोडक्ट सेल किया गया है जनवरी महीने में, या ये रिटर्न भरी जाएगी जीएसटीआर वन। इसमें जानकारी दी जाती है जो भी आपने आउटवर्ड सप्लाईज की है, है ना, उसमें आपने कितने का प्रोडक्ट सेल किया, तो यहाँ पर दस लाख रुपए का प्रोडक्ट सेल किया गया है। और ये दस लाख रुपए का जो हमने सेल की थी, दस लाख रुपए की जो सेल की है, उस पर डेढ़ लाख रुपए की टैक्स लाइबिलिटी बन रही है। क्यों? क्योंकि यदि आप GST में रेगुलर रजिस्टर्ड है तो आप जो भी सेल करते हैं, जो भी प्रोडक्ट सेल करेंगे, उस प्रोडक्ट पर जो भी GST टैक्स रेट है, है ना, वो आप ग्राहक से कलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, दस लाख रुपए की सेल की गई जनवरी महीने में और उस पर टैक्स की लाइबिलिटी बनी डेढ़ लाख रुपए, यानी दस लाख रुपए की सेल की, उस पर डेढ़ लाख रुपए टैक्स कलेक्ट किया गया ग्राहक से, और ये लाइबिलिटी होती है हमारी ग्राहक गवर्नमेंट को पे करने की, ठीक है ना। अब इसमें जो दस लाख रुपए की हमने सेल की है, ये पांच परसेंट वाले आइटम भी हो सकते हैं, इसमें बारह वाले भी हो सकते हैं, अट्ठारह परसेंट वाले भी हो सकते हैं, अट्ठाईस परसेंट वाले भी हो सकते हैं ना। तो टोटल बताना है कि कितनी सेल होगी इसकी, है ना, कितनी हमने प्रोडक्ट सेल किया, यानी वैल्यू कितनी प्रोडक्ट की, और उस पर हमने कितना टैक्स कलेक्ट किया है, और जो हमने टैक्स कलेक्ट किया है ग्राहक से GST के नाम पे तो किया है, तो वो हमारी टैक्स लाइबिलिटी हो गई। अब यहाँ पर मैं अपने एग्जाम्पल में लेके चलता हूँ, दस लाख रुपए की जो हमने सेल की, उसमें पांच पर उसमें पांच लाख का जो माल था वो था बारह परसेंट का, तो पांच लाख रुपए का जो हमने माल सेल किया बारह परसेंट का, तो साठ हजार रुपए मैंने ग्राहक से कलेक्ट किए टैक्स के नाम पर। और पांच लाख रुपए का जो माल मैंने सेल किया वो था अट्ठारह परसेंट वाला, तो पांच लाख पर मैंने अट्ठारह परसेंट टैक्स कलेक्ट किया ग्राहक से नब्बे हजार रुपए, तो साठ हजार और नब्बे हजार डेढ़ लाख रुपए मैंने टैक्स कलेक्ट किया। और ये जानकारी जीएसटीआर वन में जाती है दोस्तों। इस तरह से आपकी जीएसटीआर वन आपकी आउटवर्ड सप्लाईज के आधार पर आपने जो सेल की उसके आधार पर दी जाती है। अब यहाँ पर क्या होता है, जीएसटीआर वन रिटर्न में हमें केवल बतानी होती है कि हमारी टैक्स की लाइबिलिटी कितनी बनी, यहाँ पे नहीं करना होता है हमको, है ना। तो क्या हुआ, जीएसटीआर वन में आउटवर्ड सप्लाईज के आधार पर प्रोफेशनल ने बता दिया कि भैया हमारे जो क्लाइंट है जिनकी हम रिटर्न फाइल करने जा रहे हैं जीएसटीआर वन, उन्होंने दस लाख रुपए की सेल की है और उस पर डेढ़ लाख रुपए ग्राहक से कलेक्ट की है। ये हमने अपनी लाइबिलिटी घोषित कर दी डेढ़ लाख रुपए की, पे नहीं करना है, ठीक है। फर्स्ट रिटर्न ये हो गई जो आपकी आउटवर्ड सप्लाईज के आधार पर गई। अब दूसरा काम आपको क्या करना है कि जो आपने सेल की थी, आउटवर्ड सप्लाईज की थी, उसकी जानकारी तो प्रोफेशनल को दे दी, इसके साथ ही साथ आपको परचेज की जानकारी भी देनी है, क्योंकि परचेज करने पर आप टैक्स भी देकर आए होंगे और उस टैक्स की छूट भी ली जाएगी। वो इनपुट टैक्स क्रेडिट होती है, परचेज करते समय जो आप टैक्स पे करके आए वो आपकी आईटीसी होती है और उसकी छूट लेनी होती है आपको, है ना। तो आपको परचेज की जानकारी भी देनी है। तो आपको क्या करना है, जनवरी महीने की, यानी जिस भी महीने की आपको जानकारी देनी, मैं यहाँ पर जनवरी बाईस का एग्जाम्पल लेके चल रहा हूँ। तो जनवरी महीने में दूसरा काम आपको क्या करना है, आउटवर्ड सप्लाईज की जानकारी दे दी, उसके आधार पर आपकी जीएसटीआर वन रिटर्न फाइल हो गई। दूसरा काम आपको क्या करना है, पांच तारीख को ही, यानी जनवरी महीने की आपने जो भी जनवरी महीने में परचेज की है, यानी गुड्स परचेज की है आपने, तो आपके परचेज के इनवॉइस होंगे, तो वो जनवरी महीने में जो भी आपने गुड्स परचेज किए हैं, प्रोडक्ट परचेज किए हैं, उसकी सारी की सारी डिटेल अपने प्रोफेशनल को दे दें।
और आपके सप्लायर ने आपको जो भी क्रेडिट नोट इशू किया है, जो भी आपको डेबिट नोट दिया है, वो क्रेडिट और डेबिट नोट भी आप अपने सप्लायर को दे दीजिए जनवरी महीने के। इसके अलावा जनवरी महीने में आपने अपने बिजनेस में यूज करने के लिए कोई भी फिक्स असेट्स परचेज किया है तो उसका इनवॉइस भी यानी उसकी डिटेल भी आप अपने प्रोफेशनल को दे दीजिए। इसके अलावा आपने जो माल परचेज किया वहां पर आपने ट्रांसपोर्ट की सर्विस ली तो उसकी जो बिल्टी है उसकी जानकारी, उसकी डिटेल भी आप दे दीजिए अपने प्रोफेशनल को, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जो आपने परचेज की, गुड्स परचेज की, उसकी जानकारी आपको दे देनी है, इनवॉइस बाय सारे के सारे इनवॉइस वहां दे देने हैं। उसके अलावा डेबिट और क्रेडिट नोट आपके सप्लायर ने आपके लिए जो इशू किए थे वो भी आपके पास होंगे, वो भी दे दीजिए प्रोफेशनल को, और बिल्टी भी दे दीजिए ट्रांसपोर्ट सर्विस की, ठीक है। ये सारा आप अपना डेटा पहुंचा दिया। और ये डेटा भी आपको क्या करना है, जनवरी महीने की बात करें तो फरवरी महीने की पांच तारीख तक आपको ये डेटा उन तक पहुंचा देना है, ये बहुत जरूरी है, ठीक है। तो पांच तारीख तक आपने वो डेटा पहुंचा दिया, वो इसकी एंट्री कर लेंगे अपने सॉफ्टवेयर में, एंट्री कर ली, ठीक है ना। अब क्या हुआ, आपने परचेज की जानकारी भी दे दी, सेल की जानकारी भी दे दी। सेल के आधार पर उन्होंने आपकी GSTR one return file कर दी। और GSTR one return file करने की बात करें दोस्तों तो जीएसटीआर वन रिटर्न जनवरी महीने की बात करें तो फरवरी महीने की ग्यारह तारीख इसकी ड्यू डेट रहती है, ग्यारह तारीख तक ये फाइल करनी होती है, ठीक है ना। तो ग्यारह तारीख तक हमने पांच तारीख को डेटा पहुंचा दिया, उन्होंने एंट्री की और ग्यारह तारीख तक हमारी जीएसटीआर वन रिटर्न फाइल कर दी। आईएफएफ की बात करें तो आईएफएफ फाइल करने की जो डेट होती है वो होती है तेरह तारीख, यानी जनवरी महीने की। आप क्वार्टरली फाइलर हैं तो जनवरी महीने की जो आपकी आईएफएफ फाइल की जाएगी वो फरवरी तेरह तक फाइल की जा सकती है, और फरवरी महीने की जो आईएफएफ फाइल की जाएगी वो मार्च तेरह तक फाइल की जाएगी, और जनवरी टू मार्च क्वार्टर की जो जीएसटीआर वन फाइल की जाएगी वो की जाएगी अप्रैल तेरह तक, है ना। तो ये ड्यू डेट है इसकी। अब आपने अपनी जानकारी पहुंचा दी सारी की सारी, ठीक है। अब क्या हुआ दोस्तों, आपने जो परचेज की, परचेज के आधार पर आपकी टैक्सेबल वैल्यू बनी बारह लाख रुपए, यानी जितने का प्रोडक्ट हमने परचेज किया था जनवरी महीने में उसकी वैल्यू है बारह लाख रुपए, और बारह लाख रुपए का जो हमने प्रोडक्ट परचेज किया था उस पर एक लाख अस्सी हजार रुपए हम टैक्स देकर आए, क्योंकि जब हम परचेज करते हैं तो परचेज करते समय हम टैक्स भी देकर आते हैं। तो हमने क्या किया, जनवरी महीने में बारह लाख रुपए की तो परचेज की और बारह लाख रुपए की परचेज पर एक लाख अस्सी हजार रुपए हम टैक्स देकर आए। हमारे केस में क्या, अब इसमें क्या पांच बारह अठारह अट्ठाईस सब कुछ हो सकता है, किसी भी रेट का प्रोडक्ट हो सकता है। टोटल यहाँ पर बारह लाख रुपए की मैंने परचेज की है और एक लाख अस्सी हजार रुपए टैक्स पे कर गया हूँ। मेरे केस में क्या है कि छह लाख रुपए का तो मैंने क्या किया है, बारह परसेंट का माल परचेज किया था जिस पर कि मैं बहत्तर हजार रुपए टैक्स देकर आया। छह लाख रुपए की मैंने परचेज की थी अट्ठारह अट्ठारह परसेंट वाले प्रोडक्ट की, तो एक लाख आठ हजार रुपए मैं इस पर देकर आया। तो इस तरह से बहत्तर हजार प्लस एक लाख आठ हजार, एक लाख अस्सी हजार रुपए मैं टैक्स पे करके आया और इसकी हमको छूट मिलेगी, ठीक है। तो ये काम हो गया है ना, परचेज की जानकारी दे दी, तो इस तरह से ये निकल के आया। अब क्या होगा, आपके जो प्रोफेशनल है वो आपकी दूसरी रिटर्न फाइल करेंगे GSTR three B. First return तो फाइल की थी जीएसटीआर वन, जिसमें आउटवर्ड सप्लाईज की जानकारी दे दी और जो हमारी टैक्स लाइबिलिटी थी वो हमने घोषित कर दी, बता दी कि डेढ़ लाख रुपए हमारी टैक्स की लाइबिलिटी बनी है। परचेज की जानकारी दे दी, ये उन्होंने फीड कर लिया आपके प्रोफेशनल ने, ठीक है। अब दूसरी जो रिटर्न है वो जाएगी आपकी जीएसटीआर थ्री बी। अब जीएसटीआर थ्री बी को भी समझ लेते हैं, ये जानकारी जब आपको होगी तो आप अच्छे तरह से अपना कार्य कर पाएंगे, है ना।
अब GSTR three B return file करेंगे वो आपकी GSTR three B return GSTR one return file करने के बाद फाइल की जाती है, ठीक है ना। इसकी जो डेट रहती है, इसी जनवरी महीने की यदि GSTR three B return file की जाएगी तो फरवरी महीने की 20, 22 और 24 तीन तारीख होती है ना। जो मंथ, मंथली फाइलर हैं वो 20 तारीख को फाइल करते हैं और जो क्वार्टरली फाइलर हैं वो 22 और 24 तारीख को फाइल करेंगे, ठीक है ना। तो ये स्टेट के आधार पर है 22 और 24 तारीख है ना। और मंथली फाइलर के लिए तो 20 तारीख रहेगी नेक्स्ट मंथ, यानी जनवरी महीने की जो GSTR three B है वो 20 तारीख को फाइल की जाएगी। 11 तारीख को आर बन गई, पहले आर बन गई, GSTR बन गई, उसके बाद 20 तारीख को आपकी GSTR three B जाएगी। अब दोस्तों जो GSTR three B है इसमें क्या होता है, इसी में हमको टैक्स पे करना होता है यदि हमारी कोई लाइबिलिटी बनती है तो। अब जो GSTR three B return है इसमें क्या होगा दोस्तों, आपकी टैक्स लाइबिलिटी भी जाएगी। देखिए यहाँ पर टैक्स लाइबिलिटी है डेढ़ लाख रुपया। ये टैक्स लाइबिलिटी कहाँ से आई, GSTR one में हमने बता दी थी कि हमारी टैक्स लाइबिलिटी डेढ़ लाख रुपए है ना। यहाँ पर हमको पे नहीं करना होता, केवल लाइबिलिटी घोषित करनी होती है। तो डेढ़ लाख रुपए की हमने यहाँ पर अपनी लाइबिलिटी बना बता दी थी, तो वो लाइबिलिटी यहाँ पर चली जाएगी GSTR three B में। लाइबिलिटी भी जानकारी भी देनी होती है। इसके अलावा हमें इनपुट टैक्स क्रेडिट कितना क्लेम करना है इसकी जानकारी भी देनी होती है। तो परचेज पर जो हम आई टैक्स देकर आते हैं वो हमारी इनपुट टैक्स क्रेडिट होती है, यानी क्या हुआ, परचेज करते समय जो हम टैक्स पे करके आए वो हमारी इनपुट टैक्स क्रेडिट है और उसकी छूट भी हमको इसमें मिलती है, वो हम क्लेम करते हैं ना, इसको बोलते हैं क्लेम करना। अब यहाँ पर टैक्स लाइबिलिटी डेढ़ लाख रुपए की दी जनवरी में, वो इस जगह पर मैंने बता दी, GSTR one में भी बता दी थी और वही सेम टू हम यहाँ पर बताते हैं कि डेढ़ लाख रुपए की हमारी लाइबिलिटी है टैक्स की, यानी हमने ग्राहक से जनवरी महीने में डेढ़ लाख रुपए का टैक्स कलेक्ट किया था और वो डेढ़ लाख रुपए में पे करना है, तो मैंने आप टैक्स लाइबिलिटी में डेढ़ लाख रुपए बता दिए GSTR three B में। और GSTR three B में ही हमको इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम करना है, यानी परचेस करने पर हम एक लाख अस्सी हज़ार रुपए यहाँ पर पे करके आए थे, तो वो एक लाख अस्सी हज़ार रुपए की हमको छूट लेनी है, तो एक लाख अस्सी हज़ार रुपये मैंने यहाँ पर डाल दिए। तो यहाँ पर लाइबिलिटी भी जाती है और इनपुट टैक्स क्रेडिट की भी जानकारी दी जाती है। और यहीं पर क्या होता है, इनपुट टैक्स क्रेडिट से आपकी लाइबिलिटी को एडजस्ट किया जाता है, सेटअप किया जाता है और उसके बाद जो परिणाम निकल के आता है उस आधार पर आपको ये देखना होता है कि आपका टैक्स पे बनेगा या नहीं बनेगा, टैक्स पे करना है या नहीं करना है। अब इस केस में देखते हैं, जनवरी महीने में हमारी टैक्स लाइबिलिटी बनी डेढ़ लाख रुपए की, छूट लेनी हमें एक लाख अस्सी हजार रुपए की, तो इनपुट टैक्स क्रेडिट हमारी ज्यादा है, लाइबिलिटी कम है, तो यहाँ पर सेटअप हो जाएगा। ये GST पोर्टल अपने आप सेटअप कर देता है। जब आपकी रिटर्न फाइल करने आपके प्रोफेशनल जाएंगे तो वहां पर जैसे ये डेटा लेकर जाएंगे, यानी लाइबिलिटी एक डेढ़ लाख रुपए डालेंगे, इनपुट टैक्स रेट एक लाख अस्सी हजार रुपए डालेंगे, तो वहां पर क्या होगा, इसको सेटअप कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर हमारी क्या है, इनपुट टैक्स क्रेडिट ज्यादा है, लाइबिलिटी कम है, तो आईटीसी यानी इनपुट टैक्स क्रेडिट एक लाख अस्सी हजार रुपए में से माइनस कर दिया लाइबिलिटी एक लाख पचास हजार रुपए। अब क्या हुआ, आईटीसी बच गई तीस हजार रुपए, यानी जितनी हमको लाइबिलिटी थी, जो हमको टैक्स पे करना था, वो सारा का सारा एडजस्ट हो गया हमारी इनपुट टैक्स क्रेडिट से, है ना, जो कि हम टैक्स पे करके आए थे परचेज पर, सारा का सारा इससे सेट ऑफ हो गया, खत्म हो गई सारी लाइबिलिटी, है ना। और इसके बाद क्या हुआ, परिणाम ये निकल के आया कि हमारी आईटीसी बच गई तीस हजार रुपए की। तो इस स्थिति में क्या है, हमें कोई भी टैक्स पे नहीं करना है GSTR three B में, क्योंकि लाइबिलिटी जो थी वो हमारी जो पहले हम जो देकर आ गए थे परचेज पर उसी से सेटअप हो गई और आईटीसी बच गई तीस हजार रुपया। तो इस स्थिति में GSTR three B return file करते समय आपको कोई भी टैक्स पे नहीं करना होगा, आईटीसी बच गई है तीस हजार रुपए। तो ये क्या होगा, आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में शो होने लगेगी।
यानी जब आपके आईडी पासवर्ड से लॉगिन किया जाएगा GST पोर्टल पर, तो वहां पर GSTR three B return यदि फाइल कर देते हैं तो ये तीस हजार रुपये आपकी आईटीसी में show in sorry electronic credit ledger में शो होते रहेंगे। और बाद में क्या होता है, फरवरी महीने में आप अपनी GSTR three B return file करते हैं और वहां पर आपकी लाइबिलिटी बनती है, तो उससे ये सेटअप हो जाएगा। जैसे मान लीजिए जनवरी महीने के मान के चलते हमने रिटर्न फाइल कर दी है ना, तो आईटीसी जो तीस हजार बच गए हैं, तीस हजार रुपए जो इनपुट टैक्स क्रेडिट बच गए जो हमारे इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में पहुंच जाएंगे। अब क्या होता है, फरवरी महीने की हम अपनी GSTR three B return file करने जाते हैं। फरवरी महीने में क्या होता है, दो लाख रुपए की बन जाती है हमारी लाइबिलिटी, इनपुट टैक्स क्रेडिट है डेढ़ लाख रुपए की, तो लाइबिलिटी दो लाख रुपए में से इनपुट टैक्स क्रेडिट डेढ़ लाख रुपए माइनस कर देंगे तो पचास हजार रुपए की हमारी लाइबिलिटी बन जाएगी। तो पचास हजार की जो लाइबिलिटी बनेगी हमारी फरवरी महीने में, तो तीस हजार रुपए उसमें से हमारी जो आईटीसी इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में है वो माइनस हो जाएगी, तो फिर हमको सिर्फ बीस हजार रुपए टैक्स पे करना होगा, है ना। तो ये इसका फंडा रहता है GSTR three B return को फाइल करने का। अब क्या हुआ, GSTR three B return अभी हमने फाइल नहीं की है, ठीक है ना। यदि फाइल करते हैं तो ये डेटा, ये डेटा है, अभी हमने फाइल नहीं की है, हम ये मान के चल रहे हैं कि ये स्थिति बन रही है। अब इस स्थिति में क्या होगा कि यदि आप, ये आपकी मान लेते हैं बीस तारीख को फाइल की जाएगी और आप पंद्रह तारीख को अपने जो प्रोफेशनल है उनसे पूछते हैं कि भैया जनवरी महीने में हम पे कोई टैक्स तो नहीं बनेगा, तो उन्होंने फीड कर रखा है, तो उन्होंने बोला कि नहीं कोई टैक्स नहीं बनेगा क्योंकि आपकी इनपुट टैक्स क्रेडिट ज़्यादा है, लाइबिलिटी कम है, तो आप पर कोई भी टैक्स नहीं बनेगा, उन्होंने ये बता दिया। लेकिन वो क्या करेंगे प्रोफेशनल आपके जीएस, अभी उन्होंने सिर्फ डेटा के आधार पर आपको बता दिया, अभी रिटर्न फाइल नहीं की है। रिटर्न फाइल करने से पहले उनको दोस्तों GSTR टू बी देखना होगा, यानी ये जो आईटीसी क्लेम करने जा रहे हैं, लाइबिलिटी की तो कोई बात ही नहीं है, ये जो आप एक लाख अस्सी हजार रुपए की आईटीसी क्लेम करने जा रहे हैं, ये एक लाख अस्सी हजार वास्तव में है या नहीं है, क्योंकि इसको हम सेल्फ असेस्ड बेस पर क्लेम करते हैं। हम चाहते तो यहाँ पर पांच लाख भी क्लेम कर सकते थे, तो क्या वास्तव में रियल में पांच लाख रुपए की आपकी आईटीसी है? तो इसको मैचिंग के लिए एक टूल बनाया गया है, है ना, वो है GSTR टू बी, जो आपको ये बताती है कि आप जितनी आईटीसी क्लेम करने जा रहे हैं वो सही है या नहीं, कहीं फेक आईटीसी तो आप क्लेम नहीं कर रहे, ज्यादा आईटीसी तो क्लेम नहीं कर रहे, है ना। तो क्या हुआ, अब आपकी जो प्रोफेशनल है GSTR three B return file करने से पहले जाएंगे GSTR टू बी देखने, और ये जो GSTR टू बी है ये हर महीने की चौदह तारीख को जनरेट होती है, ठीक है ना। ग्यारह तारीख को हमने अपनी GSTR one return file कर दी ग्यारह तारीख तक, है ना, और उसके बाद चौदह तारीख को GSTR टू बी जनरेट होगी। तो GSTR टू बी चौदह को जनरेट होगी, यानी चौदह फरवरी को जनरेट होगी। उसके बाद हम बीस फरवरी तक इसको फाइल करने जाएंगे। चौदह के बाद इसको आपको प्रोफेशनल जो है वो GSTR three B चौदह के बाद फाइल करेंगे। पहले चौदह तारीख को वो ये देखेंगे कि जो आईटीसी हमको क्लेम करनी है एक लाख अस्सी हजार रुपये, वो हम तभी क्लेम कर पाएंगे जबकि वो GSTR टू बी में दिख रही हो। अब ये GSTR टू बी कैसे तैयार होता है जानते हैं। ये मैचिंग मैंने बताया आपको, मैचिंग टूल है। ये जो GSTR टू बी है ये ऑटो ड्राफ्टेड आईटीसी स्टेटमेंट है, यानी आपको कितनी आईटीसी क्लेम करना है वो यहाँ पर आपको दिखेगी और उतनी ही आईटीसी आप क्लेम कर पाएंगे। GSTR टू बी में जितनी आईटीसी आ रही है उतनी ही आप क्लेम कर पाएंगे। यदि इससे ज्यादा आप क्लेम करते हैं तो GST में आईटीसी क्लेम करने का जो रूल है उसको आप उल्लंघन कर देंगे और इस वजह से क्या होगा, आपको नोटिस आ सकता है, आप प्रॉब्लम में फंस सकते हैं।
अब क्या हुआ कि आपने जो डेटा दिया, डेटा के आधार पर तो एक लाख अस्सी हजार रुपए की आईटीसी क्लेम करनी थी, लेकिन आपके प्रोफेशनल जब जीएसटीआर टू बी देखने गए, जनवरी महीने की जीएसटीआर टू बी जो कि चौदह फरवरी को तैयार हो गई थी, तो जीएसटीआर थ्री बी बीस तारीख तक भरनी थी उनको, बीस फरवरी तक भरनी थी, उससे पहले जीएसटीआर टू बी उनको देखनी थी। जीएसटीआर टू बी देखने गए तो वहां पर इनपुट टैक्स क्रेडिट आईटीसी दिख रही है सिर्फ एक लाख बीस हजार रुपए। अब ये जीएसटीआर टू बी कैसे तैयार होता है ये समझ लेते हैं। ये जो जीएसटीआर टू बी है ये हमारे सप्लायर के द्वारा तैयार होता है, यानी हमने जो परचेज की, जिन लोगों से परचेज की, एक लाख अस्सी हजार रुपये हम टैक्स का देकर आए थे परचेज करने पर, तो हमारे जो जो सप्लायर है, है ना, तो हमारी जो परचेज है उनके लिए सेल है, तो हमारे जो सप्लायर हैं वो अपनी जीएसटीआर वन रिटर्न फाइल करेंगे। देखिए जैसे हमने यहाँ पर जीएसटीआर वन रिटर्न में अपनी आउटवर्ड सप्लाईज की जानकारी दी थी, उसी तरह से जो हमारे सप्लायर हैं तो उनकी तो आउटवर्ड सप्लाईज हुई, वो हमारी परचेज उनकी सेल हुई, तो वो अपनी सेल की जानकारी जीएसटीआर वन में दे देते ग्यारह तारीख तक, तो उसी के आधार पर ये तैयार होता है जीएसटीआर टू बी। अब हमारे जो सप्लायर थे उन्होंने अपनी जीएसटीआर वन फाइल की। होता यह है कि हमारे जो सप्लायर हैं जिनसे कि हमने परचेज की है ना, तो वो हमारे इनवॉइसेस लेकर हमारा जीएसटी नंबर डालेंगे और हमने जो उनसे इनवॉइसेस ली तो उनकी जानकारी देंगे अपनी जीएसटीआर वन में, तो वहां से वो सारा डेटा जीएसटी की वजह से हमारा जीएसटी नंबर डाला है तो हमारे पोर्टल पर हमारे में ये शो होने लगेगा जीएसटीआर टू में वो सारे इनवॉइसेस। अब यहाँ पर एक लाख बीस हजार ही क्यों शो रहे हैं, एक लाख अस्सी हजार शो होना चाहिए, क्योंकि हमने परचेज जो की थी जिन अपने सप्लायर से, तो एक लाख अस्सी हजार रुपए की छूट लेनी है हमको, और हम एक लाख अस्सी हजार रुपए का पे करके आए थे टैक्स, लेकिन यहाँ पर एक बीसी क्यों दिख रहा है? अब इसका रीजन समझ लेते हैं, और यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम का कारण है आपके लिए, सबसे बड़ी टेंशन का कारण जीएसटी टू बी ही है आपके लिए, क्योंकि आईटीसी क्लेम करने में बंदिश लगा रखी है। आईटीसी आप तभी क्लेम कर पाएंगे जितनी की मैच हो जाए। अब मैच तो हो नहीं रही है, एक लाख अस्सी हजार में क्लेम करना है जनवरी में, और जनवरी महीने की जब जीएसटी टू बी देखी तो एक लाख बीस हजार ही हो रहा है। ये कैसे होता है ये समझ लेते हैं, जिससे कि आपको अच्छे समझ में आए। एक एग्जाम्पल समझ लेते हैं। यहाँ मान के चलते हुआ क्या कि हमने जनवरी महीने में छह सप्लायर से परचेज की थी, ठीक है ना, और छह सप्लायर से हमने तीस तीस हजार रुपए की आईटीसी लेनी थी, यानी छह सप्लायर थे, छह सप्लायर से जो हमने परचेज की तो उनको तीस तीस हजार रुपए का हम टैक्स पे करके आए थे। इक्वल मान लेते हैं ना, ये कम ज्यादा भी हो सकता है, लेकिन मैं आपको समझा रहा हूं जिससे कि आपको अच्छे समझ में आ जाए। अब छह सप्लायर थे, जनवरी महीने में मैंने छह सप्लायर से परचेज की, हर सप्लायर से जो मैंने परचेज की उससे हर सप्लायर से मुझे तीस तीस हजार रुपए की आईटीसी मिलनी थी, यानी तीस तीस हजार रुपए हमको टैक्स पे करके आए थे। अब हुआ ये कि हमारे जो चार सप्लायर थे उन्होंने तो अपनी जीएसटीआर वन रिटर्न फाइल कर दी, और जीएसटीआर वन रिटर्न फाइल कर दी और ड्यू डेट तक फाइल कर दी, यानी जीएसटीआर वन रिटर्न फाइल करने की जो ड्यू डेट थी ग्यारह तारीख, उस ग्यारह तारीख तक उन्होंने फाइल कर दी। जिससे क्या हुआ कि चौदह तारीख को जो जीएसटीआर टू बी जनरेट हुआ उसमें वो सारे के सारे इनवॉइसेस उठकर आ गए जो हमने चार सप्लायर से परचेज की थी, इनवॉइस उठकर आ गए और इनवॉइस पर जो हम टैक्स देकर आए थे वो टैक्स भी वहां पर शो होने लगा एक लाख बीस हजार रुपया। छह सप्लायर से हम तीस तीस हजार रुपए की छूट लेनी थी, तो चार सप्लायर ने तो क्या किया, अपनी जीएसटीआर वन रिटर्न टाइम पर फाइल कर दी, ड्यू डेट से पहले फाइल कर दी, तो वो उठकर आ गए इनवॉइसेस जीएसटीआर टू बी में, और उन इनवॉइसेस पर जो हम टैक्स देकर आए थे वो भी उठकर आ गया इनपुट टैक्स क्रेडिट एक लाख बीस हजार रुपया।
अब जो पांचवा सप्लायर था उसने क्या किया, अपनी GSTR one return file तो की जनवरी महीने की, लेकिन ड्यू डेट के बाद फाइल कर दी, यानी 11 तारीख के बाद फाइल की, जिस वजह से क्या हुआ कि वो उससे जो हमें छूट मिलनी थी उसके वो इनवॉइसेस हमारे जनवरी महीने की जीएसटीआर टू बी में नहीं आए। क्यों? क्योंकि उसने ड्यू डेट के बाद फाइल की। अब क्या हुआ कि उसने ड्यू डेट के बाद फाइल की, यानी जनवरी महीने की उसको अपनी जीएसटीआर वन रिटर्न 11 फरवरी तक फाइल कर देनी थी, उसने 11 फरवरी के बाद फाइल की, 13 फरवरी को फाइल की, 14 फरवरी को फाइल की, तो क्या होगा, वो फरवरी महीने की जीएसटीआर टू बी में शो होगी आईटीसी। तो जब हम फरवरी महीने की जीएसटीआर थ्री फाइल करने जाएंगे तब हम उस तीस हजार की फायदा ले पाएंगे, तीस हजार की इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम कर पाएंगे, जनवरी महीने में नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। तो क्या है, जीएसटीआर टू बी में आपके वही इनवॉइसेस उठकर आएंगे जो आपके सप्लायर अपनी GSTR one return timely file कर देंगे, ड्यू डेट तक फाइल कर देंगे, तभी वो आपकी जीएसटीआर टू बी में उस महीने के रिफ्लेक्ट होंगे और तभी उतनी आईटीसी आपको वहां पर रिफ्लेक्ट होगी, उतनी आईटीसी आप क्लेम कर पाएंगे। अब हम एक, ठीक है, पांचवा सप्लायर तो ये था कि उसने जीएसटीआर वन तो फाइल की, ड्यू डेट के बाद फाइल की, तो इस वजह से क्या होगा, जनवरी महीने में नहीं फरवरी महीने की जीएसटीआर टू बी में उस, वो आईटीसी शो होगी, वो इनवॉइसेस होंगे, और फरवरी महीने की जब हम जीएसटीआर थ्री फाइल करने जाएंगे तब हम उसको क्लेम कर पाएंगे, अभी क्लेम नहीं कर पाएंगे। छठा सप्लायर ऐसा था, उससे भी हमें तीस लाख तीस हजार की आईटीसी लेनी थी। छठा सप्लायर ऐसा था कि उसने, उसने अभी तक अपनी जीएसटीआर वन भरी ही नहीं है। अब उसका क्या होगा कि जब वो अपनी जनवरी महीने की जीएसटीआर वन फाइल करेगा, यदि वो चार महीने बाद अपनी जीएसटीआर वन फाइल करता है जनवरी महीने की, तो फिर चार महीने बाद ही आप उसकी आईटीसी क्लेम कर पाएंगे, तभी वो जीएसटीआर टू बी में सो होंगे, तभी वो आप क्लेम कर पाएंगे। तो अब नुकसान हो गया कि नहीं हो गया? अब क्या हुआ, अब आपकी जो प्रोफेशनल है उनके, उनका आपके पास फोन आएगा, वो बोलेंगे भैया स्थिति बदल चुकी है। अब स्थिति क्या बदली है वो समझ लेती है। यहाँ पर क्या था, जो हमारा डेटा था उसके आधार पर तो हमें कोई भी टैक्स पे नहीं करना था जीएसटीआर थ्री बी में, बल्कि हमारी इनपुट टैक्स क्रेडिट तीस हजार बच ही रही थी। अब स्थिति दूसरी बन गई, अब इस तरह से फाइल की जाएगी आपकी जीएसटीआर थ्री बी रिटर्न। अभी देखिए यहाँ पर जीएसटीआर थ्री बी रिटर्न अब क्या हुआ, चौदह तारीख को आपके, आपके जो प्रोफेशनल थे उन्होंने आपकी जीएसटीआर टू बी देख ली, अब वो चौदह तारीख के बाद आपकी जीएसटीआर थ्री बी फाइल करने जा रहे हैं। अब आपके, आपके पास उनका फोन आएगा, वो आपसे कहेंगे भैया अब स्थिति दूसरी बन गई। क्या बनी कि देखिए टैक्स की लाइबिलिटी है डेढ़ लाख रुपए की, जनवरी महीने की टैक्स की लाइबिलिटी डेढ़ लाख रुपए है, इसको तो हम कम नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि जीएसटीआर वन में हम जानकारी दे चुके हैं, वही जानकारी हमको यहाँ पर देनी होगी, और वो रियल भी है क्योंकि हमने सेल की है, उसमें तो हम परिवर्तन नहीं कर सकते। तो डेढ़ लाख रुपए की लाइबिलिटी तो जस की तस रही। अब इनपुट टैक्स क्रेडिट क्या होगा, एक लाख बीस हजार ही क्लेम कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि जीएसटीआर टू बी में इतनी ही दिख रही थी और हमको इतना ही क्लेम करना है, इससे ज्यादा हम क्लेम नहीं कर सकते। ये आईटीसी को क्लेम करने का रूल है, ठीक है ना, इसको हम उल्लंघन नहीं कर सकते। तो वो कहेंगे भैया इसका उल्लंघन हम नहीं कर पाएंगे, है ना, क्योंकि इसके बाद फिर क्या होगा, अगर हमने ज़्यादा आईटीसी क्लेम कर ली, जीएसटी टू बी में एक लाख बीस हजार दिख रही तो उतनी ही क्लेम कर पाएंगे, और इससे ज़्यादा क्लेम कर लेंगे तो क्या होगा, नोटिस आएगा, आप लफड़े में पड़ जाएंगे, आपको जवाब देना पड़ेगा, और जो आपने ज़्यादा आईटीसी क्लेम करी वो वापस भी करना पड़ेगी, और बहुत सारी आपको प्रॉब्लम आ जाएंगी।
तो उन्होंने कहा कि भैया अब क्या हुआ, टैक्स लाइबिलिटी तो आपकी डेढ़ लाख रुपए की रही, इनपुट टैक्स क्रेडिट हम सिर्फ एक लाख बीस हजार रुपए ही क्लेम कर पाएंगे। अब स्थिति क्या हुआ, लाइबिलिटी ज्यादा है, इनपुट टैक्स क्रेडिट कम है, तो लाइबिलिटी डेढ़ लाख रुपए में से माइनस कर दी आईटीसी एक लाख बीस हजार रुपया, और अब बच गई टैक्स लाइबिलिटी तीस हजार रुपया, और ये तीस हजार रुपए आपको इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से पे करने होंगे, यानी तीस हजार रुपए का आपको चालान जनरेट करना होगा और ये तीस हजार रुपए आपको पे करने होंगे अपनी जेब से, अपने बैंक अकाउंट के माध्यम से। तो स्थिति बदल गई कि नहीं बदल गई? कहां तो हमारे एक रुपया एक भी हमारे डेटा के आधार पर देखें तो हमको कुछ भी पे नहीं करना था, बल्कि तीस हजार आईटीसी बची रही थी, लेकिन टू बी के चक्कर में क्या हुआ, अब हम इतनी ही क्लेम कर पाएंगे एक लाख बीस हजार रुपए, और ये तीस हजार रुपए आपको पे करने होंगे कैश में, यानी चालान जनरेट करना होगा और तीस हजार रुपए आपको पे करने होंगे, है ना। तो ये स्थिति गड़बड़ हो गई। अब इसके लिए क्या करना है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम आपके लिए यही है और इसी से आपको बचना है। अब इसने इससे बचने के दो कारण, दो तरीके हैं जिससे आप बच सकते हैं। सबसे पहला काम तो आपको क्या करना है कि ये जो G S T R two B है ये जनरेट होती है चौदह तारीख को, ठीक है ना। लेकिन इससे पहले एक G S T R two A और होता है। तो आपको क्या करना है, आपने अपनी परचेज की सारी जानकारी दे दी, सेल की जानकारी दे दी, परचेज की जानकारी दे दी, दस तारीख को आपको प्रोफेशनल के पास जाना है या उनसे कांटेक्ट करना है। क्या करना है, दस तारीख को ध्यान रखना, जनवरी महीने की बात करें तो दस फरवरी को आपने डेट दे दिया, दस फरवरी को आपको बात करनी है अपने प्रोफेशनल से और उनसे ये पूछना है कि भैया हमने जो परचेज की है जिन जिन सप्लायर से, तो किन किन सप्लायर ने अपनी G S T R one return file कर दी है। ग्यारह से पहले जाना है आपको, है ना, दस तारीख को जाना है। दस तारीख को पूछिए कि किन किन लोगों ने अपनी G S T R one return file कर दी है, तो वो आपको बता देते हैं। यदि आप दस तारीख को उनके पास जाते तो वो आपको बता देते कि पांचवें और छठे नंबर, पांचवें ने तो पांचवें और छठे नंबर ने, दस तारीख को जाते तो आपको पता चल जाता कि पांच नंबर का जो सप्लायर था, पांचवा सप्लायर और छठा सप्लायर, इन लोगों ने G S T R one file नहीं की है। तो क्या करना है आपको, दस तारीख को उनसे बात करनी है, दस तारीख को उनके पास जाना है या उनसे कॉन्टेक्ट करना है, उनसे पूछना है कि कौन कौन से हमारे परचेज के इनवॉइसेस GST पोर्टल पर नहीं दिख रहे हैं, आप बता दीजिए जिससे कि हम उनसे बात कर सकें। तो यदि आप दस तारीख को उनसे बात कर लेते तो क्या होता, वो आपको बता देते कि भाई दो सप्लायर हैं, पांचवें और छठे नंबर के जो सप्लायर हैं, इनको नेम जो भी होंगे वो आपको बता देंगे कि इन सप्लायर ने अपनी G S T R one return दस तारीख तक फाइल नहीं की है। तो आप उनसे बोल दीजिए कि कल आखिरी तारीख है ग्यारह तारीख, ग्यारह तारीख तक आप अपना G S T R one file कर दें जिससे कि हम उसकी आईटीसी क्लेम कर पाएं। ग्यारह तारीख तक यदि वो फाइल कर देंगे तो GST टू बी में आ जाते, है ना। तो दस तारीख को यदि आप उनसे जानकारी ले लेंगे प्रोफेशनल से, और आपको क्या करना है, हर दस तारीख को उनसे बात करनी, हर महीने की दस तारीख को बात कीजिए और उनसे पूछिए कि कौन कौन से सप्लायर ने अपनी G S T R one file नहीं की है। तो वो आपको बता देंगे कि इन इन सप्लायर ने अपनी G S T R one return file नहीं की। आप तुरंत उनको फोन लगाइए और बोलिए भैया कल ग्यारह तारीख आखिरी है, और आप क्या कीजिए, कल 11 तारीख तक हर हाल में अपनी GST R one file कर दीजिए। और फिर क्या होता, वो अपनी GST R one file कर देते तो यहाँ पर पूरी एक लाख अस्सी हज़ार रुपए की आईटीसी दिखने लगती और फिर आपको कुछ भी टैक्स पे नहीं करना होता। जब एक लाख अस्सी हज़ार रुपए की आईटीसी दिखती तो स्थिति ऐसी बनती, यहाँ पर कोई भी टैक्स पे नहीं करना था, बल्कि आपकी आईटीसी बची ही जाती। तो ये आपको एक तरीका तो ये है कि आपको इस तरह से काम करना है कि आपको ये जानकारी ले लेनी है कि किन किन ने अपनी GST R one file कर दी है, नहीं तो क्या होगा, आपको खामियाजा भुगतना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखिए इस स्थिति में अब हमको, अब हम कुछ कर भी नहीं सकते। यदि आज क्या है, चौदह तारीख के बाद हमारे सप्लायर ने, हमारे जो प्रोफेशनल थे, चौदह तारीख के बाद हमें बताया, तो हम कुछ कर भी नहीं सकते। यदि हम अपने सप्लायर से बात भी करेंगे और वो अगर चौदह तारीख को, पंद्रह तारीख को अपनी GST R one, one भर भी देते हैं तो वो हम अगले महीने में यानी फरवरी महीने में उसकी आईटीसी क्लेम कर पाएंगे, जनवरी में क्लेम नहीं कर पाएंगे ना। तो आपको ऐसा करना है। अब इस स्थिति में तीस हज़ार रुपये आपको पे करने होंगे और ये तीस हज़ार रुपये आपकी जेब से चले जाएंगे। और क्या होगा, अगले महीने में भले ही आपकी तीस हज़ार रुपये की जो पांचवा सप्लायर है उसकी आईटीसी दिखने लगेगी, लेकिन ये तीस हज़ार रुपये आपको कैश में वापस नहीं होंगे। ये सिर्फ क्या होगा, अगले महीने जो तीस हज़ार आ जाएंगे वो आपके इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर में पड़े रहेंगे। आगे जब आपकी लाइबिलिटी बनेगी तब उससे सेटअप हो जाएगी, एडजस्ट हो जाएगी, लेकिन ये आपके वापस नहीं होंगे। तो तीस हज़ार रुपये की जो आपकी कैपिटल है वो ब्लॉक हो जाएगी। अब ये तीस लाख का अमाउंट तीन लाख भी हो सकता है, अगर आपकी ज़्यादा है, तीस हज़ार की जगह तीन लाख, पाँच लाख, दस लाख भी हो सकता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। सबसे ज़्यादा आपको यही ध्यान रखना है कि आपके जो भी सप्लायर हैं उनसे आप दस तारीख को फ़ोन लगा के बोल दें, पूछ लें। आप चाहे ये काम ये भी कर सकते हैं, प्रोफेशनल से पूछ सकते हैं, या आप काम ये भी कर सकते हैं कि आपके जो भी सप्लायर दस तारीख को उनको फ़ोन लगा दीजिए, पूछ लीजिए भैया आपकी G S T R one return file हो गई है या नहीं हो गई है। अगर वो कहें हो गई है तो ठीक है, अगर वो कहते हैं नहीं हुई है तो उनसे बोलो कि कल ग्यारह तारीख आखिरी है, आप हर हालत में अपनी G S T R one return file कर दीजिए, जिससे कि आप अपनी G S T R one return ग्यारह तारीख तक फाइल कर देंगे तो हमारे G S T R two B में वो इनवॉइसेज जो हैं वो रिफ्लेक्ट होने लगेंगे और फिर क्या करेंगे, हम उसकी पूरी आईटीसी ले पाएंगे और हमें कोई भी टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा, हम सारा का सारा वहां पर ले सकते हैं, क्लेम कर सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ तरीके हैं जिन तरीकों को अपनाकर आप GST से पूरी तरह टेंशन फ्री हो सकते हैं। मैंने पूरी प्रोसेस आपको बताई है कि कैसे प्रोसेस, कौन सी प्रोसेस फॉलो करते हैं आपके जो प्रोफेशनल है, किस तरह से आपकी कौन कौन सी रिटर्न फाइल करते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है वो ये है कि आपकी आईटीसी आपके लिए प्रॉब्लम ना बन जाए। तो आईटीसी सबसे मेन चीज़ है आज के समय में, है ना। तो आप इस पर विशेष ध्यान दें और अपने ऐसे सप्लायर हैं जो जेन्युइन हैं, सही सप्लायर हैं, उनसे ही आप परचेज कीजिए और परचेज करते समय उनसे बोल दीजिए कि भैया आप अपनी G S T R one return समय पर फाइल करा दीजिए, है ना। दस तारीख को आप अपने प्रोफेशनल से बात कीजिए, जो जो सप्लायर के आपके इनवॉइसेस आपके GST पोर्टल पर नहीं दिख रहे हैं वो आपको बता देंगे, उनसे संपर्क कीजिए और उनसे बोलिए ग्यारह तारीख तक आप अपनी G S T R one return file कर दें। और तीसरा तरीका ये भी है कि आप दस तारीख को अपने जो भी सप्लायर है उनको फोन लगाकर उनको याद दिला दीजिए कि भैया आपने G S T R one return file की है या नहीं की है, नहीं की है तो फाइल कर दें, है ना। और जो लगातार फाइल करते रहते हैं आपको पता चल जाएगा, उनसे बोलने की जरूरत नहीं है। लेकिन जो लोग लेट फाइल करते हैं, जैसे पांचवा और छठा सप्लायर है, आपने देख लिया ये जिनसे काम करा रहे हैं वो सही तरह से काम नहीं कर रहे हैं प्रोफेशनल, या ये सही समय पर डेटा नहीं वहां पहुंचा रहे हैं, तो उन पर विशेष ध्यान दें।
उन पर विशेष ध्यान दें, उनसे जरूर फोन करके कहें। जो भरते रहते हैं टाइमली, आपको पता चल जाएगा कि जैसे चार सप्लायर हैं, उन्होंने इस महीने ही भर दी, अगले महीने ही भर दी, टाइमली भर रहे हैं, तो उनसे बोलने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन जो दो लोग हैं, तीन लोग हैं, ऐसे लोग हैं जो कि नहीं भर रहे टाइम पर, उनसे आप जरूर बोल दें दस तारीख को फ़ोन करके कि ग्यारह तारीख तक कल अपनी G S T R three G S T R one return file कर दें। तो दोस्तों ये प्रोसेस है और मैं समझता हूँ कि आज की जो भी बात है वो आपको अच्छी तरह समझ में आ गई होगी और इस तरह से फॉलो करेंगे तो GST आपके लिए कभी भी टेंशन का विषय नहीं रहेगा। आप चैन की नींद सो सकते हैं GST की तरफ से टेंशन फ्री होकर। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें। धन्यवाद।